तो आज मैं बनाने बाली हूं गाजर का हलवा जो कि हम सबका बहुत ही ज्यादा फेबरेट होता है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छे लगे तो लाइक करना ना भूले और मेरे चैनल को ज़रुर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब के साइड में जो बेल बटन है उसे क्ल जी तो जो श्कष है एक गलस दो ययानि कि 300 ग्राम सुट आप यह का जो मैंने 10 ग्राम यूंज किया है जो मैं कर सक करके रखा इस fulf। कोट के रख्खा है ये किषमे साय इसे भी मैंने 10 ग्राम यूज़् scientists किया है घी तीन बडए چमच चीनि 200 gre कजर कालवा बनाने के लिए ग्यास वां कर दिए तो यहास हाई फ्लेम में रखें कड़ाई गरम होने के बाद इसे मेडियम फ्लेम में कर दें अभी हमारा कड़ाई पुरा गरम हो चुका है इसमें तीन चमज घी डाल जियों गी को अच्छे से मेल्ट हो जाने दे देखिए हमारा गी अच्छे से पुरा मेल्ट हो चुका है इसमें में जो गाजर मैंने घिसके रखा तब इसमें में डाल दियों सबसाई भजाए डाल है अब इसे अच्छे से घी केसाँ मिक्स कर लिया है अच्छे जालों का टेस्ट और भी जादा बढ़ा देखिए अब इच्छे से घी के साथ मिक्स कर लिया है तेखिए अब यह पुरा अरेंज कलर में हैं दुखरा है ज्यास आप मीडियूम प्लेम में ही रखे और इसे मिलाते रहें करीब इसे हमें 20 मिनिट तक इसे ही पकाना है अब देख सकते हैं यह 20 मिनिट हो चुके हैं तो हमने जितना घाजल लिया का अभी क्वांटिटी काम होके इतना से अभी इतना हो चुका है तो इसे हमें और 10 मिनिट तक प्राय करना है यह अच्छी से जब भून जाए सब तक इसे हमें साय करना है इसे आप बीच बीच में पिलाते रहें चम्मक से नहीं तो यह पुरा निचे से लग जाएगा तो अभी हब देख सकते हैं यह गाजर पुरा कितना भून गया है हमारो चलाते रहें और दो मिनिट के लिए इसे भूना है हमें क्वांटिधी इसे बूने हैं इसे मैस करके गर के शक्ते हैं हमारा गाजर पुरा अच्छी से भून चुका है तो इसमें हम टालेंगे अभी दूद्ट और इसे दूद्ढे अच्छे से मिला ले ग्यास का फ्लेम थोड़ा बढ़ा दे इस को दूद्ध के साथ गाजल को मिक्स कर लें मैंने पूरा अच्छे से दूद्ध एसjor मिron मिक्स कर लिए हैं तो अभी इसे हमें लो मेडियम प्रेम में अच्छे से पकाना है दिखिये मैं इसे मोड मेडियम में कर दिया है अब चाह Dennis कभर कर सकते हैं लेकिन में कवर नहीं कर भीए इसे लो मेडियम मीड में अब दस से पंद्रा मिनित तक पका कि दूद पूरा गाजर के साथ पूरा मिल जाए इससे पूरा मैस कर लिया आप दिखे और बीच पीच में आप चमस्ते इलाते रहें तो अभी आप देख सकते हैं पारा गाजर दूदके साथ अच्छे से पूरा कर चुका है इसे मैं अभी मेडियूम फ्रेम में दे रही हूँ और अच्छे से मिला दे रही हूँ इसके बाद मैं अभी चीनी डाल रही हूँ इसमें और यह सब अच्छे से पुरा मिक्स कर लें तो अभी आप देख सकते हैं चीनी डालने के बाद थोड़ा सा पानी एकल डाएं तो यह पानी अच्छे से गलने के लिए हमें इसे लोग मेडियम फ्लेम में पकाना है अब अब देख सकते हमारा गाजर का हलवा अल्मोर्ट रडी है इससे बस हमें और दो मिनिट के लिए पकाना है तो मैं ग्यास अभी मेडियम प्लेम में का लिए हूँ और इसमें यह फूरा किसमेस में डाल देए हूँ अब लिए लाइची पाउडर फूरा डाल देए और इससे अच्छे से फूरा मेक्स कर देए तो अभी देखिए हमारा गाजर हलो अब यह पूरा रेडी हो चुका है तो मैं अभी यास आफ कर रही हूँ तो मैं अभी एक प्लेट में इससे गाजर हल्वा को निकाल रही हूँ देखिए मैंने इससे पुरा निकाल दिया है तो इसमें मैं अभी थोड़ा सा गैनेस करने के लिए काजय उपर डाल रही हूँ और यह एल्मंड जो मैंने क्रस करके रखा था देखिए तो यह पूरा हमारा गर्मा गर्म गाजर का हल्वा रेडी है आप इससे जरू ट्राय करें अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छ लगे तो लाइक करना ना भूले और मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब करें यह रे